नमस्कार दोस्तों, आज बात करूंगा GST Practitioner के लिए जो सेक्शन है GST एक्ट में, उसके अंदर बदलाव कर दिया है और जो पेमेंट से रिलेटेड सेक्शन है, ठीक है, इंटरेस्ट से या पेनल्टी से रिलेटेड जो सेक्शन है उसके अंदर भी बदलाव कर दिया है। चलिए समझते हैं क्या कर दिया है बदलाव। इसको समझने के लिए बने रहे मेरे साथ वीडियो के एंड तक। तो दोस्तों बात करने वाला हूँ यहाँ पे मैं फाइनेंस बिल 2022 के बारे में। उससे पहले बताना चाहूँगा, जो भी भाई बंधु मेरे चैनल पे पहली बार हैं, जो इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों, क्योंकि जैसे ही आप सब्सक्राइब कर लेते हैं आपको इस तरह का कंटेंट मिलता रहता है। साथ ही साथ और भी भाई बंधु को जोड़ें। तो चलिए समझते हैं कि क्या बदलाव कर दिया है फाइनेंस बिल 2022 के अंदर। अभी जो कवर कर रहे हैं हम अपने चैनल पे, वो GST का पार्ट कवर कर रहे हैं। तो मैंने GST के बहुत सारे ऐसे पॉइंट्स हैं जो फाइनेंस बिल 2022 के अंदर प्रपोज्ड है चेंजेस के लिए, उसको कवर करा दिया है। अगर आपने उस वीडियो को मिस कर दिया तो जाके देख सकते हैं, चैनल पे वो वीडियो मिल जाएगी। GST के बहुत सारे पॉइंट्स कवर करा दिए, जैसे कि सेक्शन 16 से लेके सेक्शन 47 तक मैंने कवर करा दिया है। आज की वीडियो में बात करेंगे सेक्शन 48 और 49। बता देता हूँ क्या क्या चेंजेस है। इनपुट क्रेडिट से रिलेटेड जो एलिजिबिलिटी और कंडीशन बताता है सेक्शन 16 के अंदर, इसमें भी बदलाव है, इसका कवर करा दिया। 29 बोलता है कैंसिलेशन ऑफ रजिस्ट्रेशन के बारे में, इसमें भी चेंजेस है, इसका भी कवर करा दिया है। Section 34 debit note and credit note से रिलेटेड है, इसमें भी चेंजेस है, इसका भी मैंने कवर करा दिया। सेक्शन 37 जो है आउटवर्ड सप्लाई से रिलेटेड है, इसका भी मैंने बता दिया। और सेक्शन 38 के अंदर इनपुट क्रेडिट से रिलेटेड है, इसको भी मैंने कवर करा दिया है। सेक्शन 39 GST 3B से रिलेटेड है, इसको कवर करा दिया है। 41 अवेलमेंट ऑफ इनपुट क्रेडिट के बारे में बोलता है कि कैसे आप इनपुट क्रेडिट को लेते हैं, इसका भी मैंने कवर करा दिया है। 42, 43, 40, 43 है मैचिंग, रिवर्सल और रिक्लेम के बारे में बोलता है, इसको भी मैंने कवर करा दिया। 47 जो है लेट फीस के बारे में बोलता है, इसमें भी चेंजेस है, ये भी कवर करा दिया है। तो ये सारी वीडियो चैनल पे मिल जाएगी, आपको चैनल पे जाना है और जाके जो ये जो भी चेंजेस है इसको आप देख सकते हैं। आज बात करेंगे इस वीडियो के अंदर सेक्शन 48 और 49 के अंदर जो बदलाव है उसके बारे में। चलिए समझते हैं सेक्शन 48 किसके बारे में बोलता है। सो दोस्तों ये है सेक्शन 48 जिसके अंदर अमेंडमेंट किया गया है। यहाँ पे बोलते हैं कि सेक्शन 48 के अंदर सब सेक्शन 2 में जहाँ पे वर्ड है the detail of inward supply under section 38, उसको भी यहाँ पे ओमिट कर रहे हैं, मतलब कि एक एक्ट के अंदर परफॉर्म करने से फेल हो गया ये वर्ड, तो इसको ओमिट कर रहे हैं। चलिए समझते हैं कि सेक्शन 48 क्या बोलता है पहले। तो दोस्तों ये है मेरे पास सेक्शन 48 जो कि goods and service tax practitioner के बारे में ये सेक्शन है। सब सेक्शन 2 के बारे में बात करें तो यहाँ पे बोलते हैं कि, तो सब सेक्शन 2 के अंदर बोलते हैं कि एक रजिस्टर्ड पर्सन ऑथराइज कर सकता है अप्रूव GST Practitioner को कि फर्निश कर सकते हैं वो डिटेल्स किसकी, आउटवर्ड सप्लाई की, जो सेक्शन 37 के अंदर है।
और डिटेल जो इनवर्ड सप्लाई की है अंडर सेक्शन 38 के अंदर उसको भी। तो यहाँ पे जो the detail inward supply under section 38 है, इस वर्ड को ही गवर्नमेंट जो है यहाँ से हटा रही है, ओमिट कर रही है, ठीक है, क्योंकि ये जो वर्ड है परफॉर्म करने में फेल हो गया, क्योंकि अब जो सेक्शन 38 है उसका सब्सटीट्यूशन कर दिया गया है न्यू सेक्शन से। तो जो न्यू सबसेक्शन सब्सटीट्यूट किया गया वो क्या बोलता है, जो आईटीसी की जो डिटेल है वो कम्युनिकेट होना चाहिए रिसिपेंट को, तो ये वाला पॉइंट हटा दिया है। अब आगे बात कर लेते हैं सेक्शन 49 के बारे में, जो कि अमेंडमेंट के बारे में बोलता है कि सेक्शन 49 का अमेंडमेंट कैसे होगा। अब बात कर लेते हैं दोस्तों जो सेक्शन 49 के अंदर अमेंडमेंट किया जाएगा उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ बोलते हैं कि जो सेक्शन 49 है, तो सबसे पहले ये समझते हैं कि सेक्शन 49 क्या बोलता है। सेक्शन 49 ये बोलता है, आ, नीचे आ जाते हैं, payment of tax, interest, penalty और अदर अमाउंट के बारे में बात करता है। बेसिकली Payment of Tax के बारे में बात करता है सेक्शन 49। तो यहाँ पे बोलते हैं, यहाँ पे कुछ वर्ड्स को सब्सटीट्यूट किया गया, जैसे 43 को यहाँ पे हटाया गया है, कंडीशंस एंड रिस्ट्रिक्शंस को सब्सटीट्यूट किया गया है। बात करते हैं सी वाले पॉइंट में, यहाँ पे बोलते हैं कि सबसेक्शन 4 के बाद ये वाला सब्सटीट्यूट किया जा रहा है सबसेक्शन, ठीक है, टेन ए, जहाँ बोलते हैं कि रजिस्टर्ड पर्सन जो है कॉमन पोर्टल पे कोई भी अमाउंट, इंटरेस्ट, पेनल्टी, फ़ी या कोई भी अमाउंट जो है अवेलेबल इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर के अंदर वो ट्रांसफ़र कर सकता है, ठीक है, आई जी एस टी का, सी जी एस टी का, एस जी एस टी का, ठीक है, यू टी जी एस टी का या सेस का, ठीक है, जो मैनर बताया गया है, जो कंडीशंस या रिस्ट्रिक्शन बताए गए हैं उसके हिसाब से। तो दोस्तों बात करें सबसेक्शन 12 के अंदर क्या बोल रहे हैं। सबसेक्शन 12 के अंदर बोल रहे हैं कि गवर्नमेंट अपने पास पावर ले रही है इस एक्ट के अंदर कि जो गवर्नमेंट है काउंसिल के रिकमेंडेशंस पे कंडीशन और रिस्ट्रिक्शन बताते हुए मैक्सिमम जो अमाउंट है आउटपुट टैक्स लाइबिलिटी का पोर्शन उसको नोटिफाई कर सकती है, स्पेसिफाई कर सकती है कि आई जी एस टी अमाउंट का या इस एक्ट के अंदर जो अमाउंट है वो कैसे आप डिस्चार्ज करेंगे, कितना पोर्शन जो है डिस्चार्ज कर सकते हैं आईटीसी का यूज़ करके, ठीक है, कि 90% यूज़ करना है आपको आईटीसी, 10% कैश लेजर से पे करना है या 99% यूज़ करना है। जैसे सी जी एस टी रूल में अभी बदलाव किया था, 99% आप आईटीसी का यूज़ करके पे करेंगे और 1% कैश का यूज़ करके पे करेंगे। तो यहाँ पे एक्ट के अंदर गवर्नमेंट ने अपने पास पावर ले ली है कि वो गवर्नमेंट जो है वो स्पेसिफाई अमाउंट को नोटिफाई कर सकती है कंडीशन और रिस्ट्रिक्शन को बताते हुए कि कितना मैक्सिमम अमाउंट जो है आउटपुट टैक्स लायबिलिटी का आप सी जी एस टी एक्ट में या आई जी एस टी एक्ट के अंदर डिस्चार्ज कर सकते हैं क्रेडिट लेजर का यूज़ करके। ठीक है दोस्तों, तो आज की वीडियो में था ये अपडेट। बने रहे चैनल के साथ इस तरह का अपडेट पाने के लिए। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताएं। थैंक यू सो मच। जय हिंद, वंदे मातरम।